प्रिय भक्तों, हरे कृष्णा। आज हम सुनाने जा रहे हैं गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित सच्ची कथाएं। ये कथा लिख के भेजी लाटू सिंह राजपुरोहित जी ने और इस कथा का शीर्षक है कृपानुभूति, यानी कि शिव जी की कृपा का जो उन्होंने अनुभव किया है वो लिख के उन्होंने गीता प्रेस गोरखपुर कल्याण में प्रेषित किया है। और देखिए, सच्ची श्रद्धा विश्वास से हम भगवान को बुलाते हैं तो वो, या हम संकट में पड़ जाते हैं तो ईश्वर को ज़रूर प्रार्थना करनी चाहिए, तो वो हमारी सहायता ज़रूर करते हैं। यही एक कथा का शीर्षक है, शिव कृपा। लगभग आज से पचहत्तर साल पहले की बात है। हमारे गांव के किसी व्यक्ति को कार विशेष से अजमेर जाना था। ये घटना राजस्थान की है। तो प्रायः लोग पैदल ही जाते थे। समर्थ लोग जिनके पास धन दौलत पैसा होता था तो वो लोग ऊंट से जाते थे और बाकी लोग पैदल ही, जैसे आसपास कहीं जाना है थोड़ी बहुत दूर आठ दस कोस किलोमीटर, तो लोग पैदल ही जाते थे। तो रास्ते में, परंतु हमारे गांव मझबेला से अजमेर की दूरी पर पाँच कोस है, परंतु मार्ग में कोई रास्ते का साधन नहीं था गाड़ियाँ जाने का। तो हम लोग पगडंडी होती है, जैसे गांव के अंदर से अंदर छोटी रास्ताएं बनी होती तो लोग वहां से अंदर ही अंदर चले जाते हैं दूसरे गांव में, तो उन्हें ज़्यादा लंबा नहीं चलना पड़ता था। तो ये पुष्कर जा रहे थे। बूढ़ा पुष्कर से आने जाने वाले लोगों को देवनगर बूढ़ा पुष्कर के बीच एक स्थान पड़ता जिसे बोल रहे हैं ऊडा माला कहते हैं। वह वहाँ ऊँटों पर बैठकर डाकू आते थे और जो राह यात्री निकलते थे तो उनको लूट कर ले जाते थे। तो ये बता रहे हैं कि उस समय मेरी आयु बारह वर्ष की थी, मुझे किसी बार कार्य से बाहर जाना था, सो मैं प्रातः काल ही निकल गया और करीब चार बजे अजमेर से वापस लौटा। चलते चलते जब मैं बूढ़ा पुष्कर के पास, यानी कि वही ऊंडा माला के पास आए, तो वहां पर दो लुटेरों ने उनको पकड़ लिया। बारह साल के होते कितने बड़े, वो कह रहे हैं मैं डर कर रोने लगा। एक लुटेरे ने मेरी जेब में हाथ डाल करके चार रुपए निकाल लिए और मुझे छोड़ दिया। अब मेरा घर तो पहुंच पाना बहुत ही मुश्किल हो गया, क्योंकि रात का समय और जेब में एक भी पैसा नहीं था। फिर मैं पास ही के गांव में एक गुर्जर के घर गए पहुंचा और उसने अपने आप बीती सुनाई। उन्होंने उनके यहाँ रात गुजारने के लिए ठहरा। उन्होंने मेरी घटना सुनकर मुझे सांत्वना दी और दूसरे दिन मैं घर पहुंचा। रात घर वाले रात भर बहुत चिंतित रहे। वो मुझे देखकर बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने कहा, तुम्हें रात हो जाने पर उस रास्ते से नहीं आना चाहिए था। करीब तीन चार माह पश्चात मुझे पुनः अजमेर जाना पड़ा और इस समय भी लौटते समय सूर्यास्त हो चुका था। अब मैंने आगे जाना उचित नहीं समझा। फिर मैं पास के गांव में एक रात्रि गुजारने के लिए रुक गया। एक वहां पर वैद्यनाथ जी का मंदिर है। मैंने सोचा कि वहां जल की व्यवस्था भी होगी, चलो यहीं चलते हैं। मंदिर का रास्ता पूछा, लोगों ने बताया कि यहाँ से पहाड़ी पार करके एक मंदिर है वैद्यनाथ जी का, वहां आप चले जाइए और वहां पहुंचने में कम से कम एक घंटा का समय लग जाता है। मैंने आगे चलने का निश्चय किया। उन्होंने ऊडा माला से आने नहीं आए क्योंकि वहां पे डाकू थे, वो लूट लूट लेते थे और उनके साथ ऐसी घटना घट चुकी थी। तो उन्होंने सोचा एक मंदिर में रुक जाते हैं।
लेकिन अंधेरा होने के कारण मुझे डर भी लग रहा था। मैं मन ही मन भगवान नाम का जाप कर रहा था, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। और पहाड़ी के ऊंचाई पर पहुंच गया। आगे पगडंडी दिख नहीं रही थी क्योंकि अंधेरा सा हो रहा था। मुझे कुछ भी नहीं सूझ रहा था क्योंकि अनजान जगह थी, मैं कभी उस मंदिर में नहीं गया था। भगवान से अंतर मन से प्रार्थना कर रहा था कि भगवान अब आपके सिवाय कोई अवलंबन नहीं सूझ रहा है, हे प्रभु मेरी रक्षा कीजिए। तभी एक आदमी मेरे पास आया और उसने कहा, भैया तुम कहीं जा रहे हो और तुम कहाँ के रहने वाले हो? मैंने उनके प्रश्नों का उत्तर दिया। फिर उसने कहा, तुमने बड़ा अच्छा किया जो तुम यहीं बैठकर विश्राम करने लगे। तुम्हें यहाँ से आगे का रास्ता इसलिए नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि यहाँ पर एक विशाल गड्ढा है। क्योंकि यहाँ पर एक विशाल गड्ढा है तो पगडंडी कहाँ से दिखाई देगी। यदि तुम एक भी कदम आगे बढ़ते, आने वाले आगंतुक ने बताया कि यदि तुम एक कदम भी आगे बढ़ा देते तो तुम्हारी मृत्यु निश्चित थी। ये सुनकर मैं तो एकदम से कांप ही गया। उन्होंने कहा, घबराओ नहीं, आओ मैं तुम्हें मंदिर तक पहुंचा देता हूँ। ऐसा करो, मेरे हाथ में जो ये लकड़ी इसे तुम पकड़ लो और मेरे साथ चलो। उन्होंने कहा कि मैं यहीं पास के गांव के रहने वाला हूँ। दिन भर मैं यहाँ पर अपनी बकरियां चराता हूँ। असल में आज दो बकरियां यहीं खो गई हैं, उन्हें ही ढूंढने आया हूँ। ऐसी बातें करते करते मैं मंदिर के करीब पहुंच गया। उन्होंने कहा, देखो सामने मंदिर है, वहां पर एक ब्रह्मचारी जी रहते हैं, तो वे तुम्हारी सारी व्यवस्था कर देंगे। इतना कहकर वे चले गए। मैं मंदिर में पहुंचा और ब्रह्मचारी जी से सारी उन्होंने बातें बताई कि कैसे मुझे अंधेरा हो गया था, पगडंडी नहीं दिख रही थी, अनजान जगह है, मैं कभी यहाँ आया नहीं और मुझे कोई यहाँ पे छोड़ गया है, उनकी बकरियां खो गई थी और उन्होंने कहा कि आप सारी व्यवस्था कर देंगे। ये जब सब बातें ब्रह्मचारी जी सुन रहे थे तो, तो सुन सुन करके अभिभूत हो रहे थे, आश्चर्यचकित से हो रहे थे। बोले, अरे तुम भैया बहुत भाग्यशाली हो, वह राय बताने वाला कोई और नहीं था, स्वयं भगवान शिव ही थे। उनके ऐसा कहने पर मैं फूट फूट कर रोने लगा और मन ही मन भगवान की कृपा से अभिभूत हो गया कि भगवान ने ऐसे संकट में, यानी कि मैंने हृदय से प्रार्थना करी, ओम नमः शिवाय का जाप किया और देखो ऐसे संकट में किसी के भी साथ हो, जब इस तरह की परिस्थिति आती है तो जो प्रार्थना प्रभु से निकलती है वो सच्चे हृदय की ही प्रार्थना होती है और प्रभु जी हमेशा आते हैं और भगवान शिव खुद चरवाहे के रूप में आए और उन्हें मंदिर तक भेज गए। ये एक बहुत ही सच्ची कथा है। ऐसे प्रभु हम सब पर भी दया करते हैं। हरे कृष्णा।